ओए सुन, मैं तुझे कुछ कहना चाहती हूँ।
हाँ बोलो।
मैं तेरे दिल में रहना चाहती हूँ।
लेकिन तेरे को भाड़ा देना पड़ेगा महीने का तीन हजार।
Hello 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 hello, स्वागत है आप सभी का अपने प्यारे चैनल EDU360% में आयुष सर के साथ। Good morning, good afternoon, good evening and good night. जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हो, EDU360% दिल खोलकर स्वागत करता है आपका साथियों। चलिए आज हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। बोर्ड की क्वेश्चन जो एच टी लाइन के, एच टी लाइन्स के रिलेटेड है। एक गांव का, देखिए, एक गांव का इलेक्ट्रिफिकेशन, इलेक्ट्रिफिकेशन करना है, एक गांव का इलेक्ट्रिफिकेशन करना है, यानी कि उसमें, उस गांव में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचानी है। यह एलटी लाइन गांव से एक किलोमीटर दूरी तक ले जानी है। यह, यह एलटी लाइन गांव में एक किलोमीटर दूरी तक ले जानी है, एक किलोमीटर दूरी तक ले जानी है। एक एलटी लाइन, एक एलटी लाइन बगल से गुजर रही है, एक एलटी लाइन बगल से गुजर रही है। तो देखिए लाइन में, लाइन में लगने वाले, लाइन में लगने वाले सामानों का Estimating, Estimating and Casting करिए, Estimating and Casting करिए। इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है हम सारे लोग जानते हैं। केवल इसमें स्टेप में लिखना क्या है इसकी जिक्र कर लेते हैं। चलिए, तो सर्वप्रथम सलूशन में हम लोग आते हैं, हम किन मानकों को मान करके इस एच टी लाइन का, ए, सॉरी, एल टी लाइन का निर्माण कर रहे हैं, उस एजम्पशंस को हम लोग नोट डाउन करेंगे। उस एजम्पशंस को नोट डाउन करेंगे। तो एजम्पशंस क्या होगा हमारा साथियों, तो देखिए एजम्पशन, एलटी लाइन में 450 वोल्ट पर विचार किया जाएगा। एलटी लाइन में 450 वोल्ट पर विचार करेंगे। एलटी लाइन में 8.5 मीटर आरसीसी पोल का यूज किया जाएगा। एलटी लाइन के लिए स्पैन 50 मीटर रखा जाएगा, यानी दो पोल के बीच का दूरी 50 मीटर रखा जाएगा। एलटी लाइन में 3 फेज 4 वायर सिस्टम का यूज किया जाएगा। एलटी लाइन में साइकिल इंसुलेटर का यूज किया जाएगा। प्रत्येक पोल पर फेज प्लेट तथा डेंजर प्लेट भी लगाया जाएगा। प्रत्येक पोल पर बारबेड वायर भी लगाया जाएगा। इतनी रही हमारी एजम्पशंस। इतने एजम्पशंस के बाद हम लोग सिंगल लाइन डायग्राम बनाते हैं। क्या बनाते हैं? Single line diagram. तो अब देखिए एसएलडी यानी कि अगला सिंगल लाइन डायग्राम, एक एलटी लाइन पास से गुजर रही है। सर्वप्रथम हम एलटी लाइन बना देते हैं। यह सर्वप्रथम एलटी लाइन बनाते हैं। जिस पोल से हमें टैपिंग करके नई लाइन बनानी हो उस पोल को Existing pole बोला जाता है। Existing pole बोला जाता है। इसमें कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल लगा होता है, इसकी हम Estimating कास्टिंग करते हैं। अब हम लोग दोस्तों बात कर ले, 1000 मीटर बनानी है और 500 मीटर पर 50 मीटर पर एक पोल लगाई जाएंगी, तो टोटल पोल लगेगा कितना? तो मीटर से मीटर गया, जीरो से जीरो गया, फाइव वन जा फाइव, यह 20 पोल, टोटल 20 पोल हमारी आ गई हैं कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग, कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग 20 पोल। तो यह देखिए ये रहा हमारा एक पोल। इसी प्रकार 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 और यह 20 पोल, यानी कि यह हमारी 1 किलोमीटर की लाइन एलटी लाइन बन चुकी है। 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। इसमें हर तीसरे पोल और last pole को अर्थ नहीं किया जाता है। ये स-, ये जो पॉइंट है यह केवल एचटी लाइन में यूज किया जाता है। यह है हमारी last pole, इसकी भी हमें Estimating कास्टिंग करनी है। दो पोल के बीच की दूरी स्पैन 50 मीटर रखा जाता है, 50 मीटर। तो देखिए यह रहा कुछ हमारा इस प्रकार का क्या इस प्रकार का रहा हमारा सिंगल लाइन डायग्राम। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। सर्वप्रथम हम Existing pole के एक्स्ट्रा मटेरियल की Estimating कास्टिंग करेंगे। Then 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 एंड 20, इस 20 पोल को एक ही साथ Estimating कास्टिंग करेंगे और जो एक्स्ट्रा मटेरियल last pole का लगा रहता है उसका अलग से हम लोग Estimating कास्टिंग करेंगे। देन इसमें 3 फेज 4 वायर सिस्टम का, 3 फेज 4 वायर सिस्टम का यूज किया जाता है। इसके कारण इस पे हम कंडक्टर की भी Estimating कास्टिंग करेंगे। Then labour charge, supervisor charge, इसके बाद ग्रैंड टोटल निकालेंगे। तो चलिए बिना देर किए अपना कदम आगे की तरफ बढ़ाते हैं, आगे की तरफ बढ़ाते हैं। सो रहे हो क्या जी? लोरी सुना दें। देखिए अब हम लोग बात कर लेते हैं exist estimating and casting of estimating and casting, estimating and casting of extra material required for extra estimating and casting of extra material, material required, extra material required for existing, existing pole serial number material with specification quantity unit rate amount. आज के इस वीडियो के बाद आपको एक क्वेश्चन घर से करने को दिया जाएगा, आप उसको करिएगा, नहीं आएगा आपको तो वह क्वेश्चन की भी वीडियो आएगी। पहला एक्स्ट्रा पोल फाउंडेशन एक यूनिट कुछ नहीं होता है, रेट 800, अमाउंट 800। दूसरा, दूसरा ये stay clamp, third number stay complete, fourth number stay foundation, stay foundation दो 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 unit no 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 and then यह कितने का 350 गुणे दो सात सौ, उन्नीस सौ पचास गुणे दो उनतालीस सौ और पाँच सौ गुणे दो एक हज़ार रुपया। पांचवा एल क्लैंप, एल क्लैंप कितना लगेगा, चार, तीन सौ पचास गुणे चार चौदह सौ। एल क्लैंप के बाद छठा लगता है साइकिल, साइकिल इंसुलेटर कितना, चार अस्सी रुपया एक, तो चार तीन सौ बीस रुपया। साइकिल इंसुलेटर के बाद जंपर, जंपर वायर आठ मीटर आठ गुणे सत्तर रुपया, आठ गुणे सत्तर रुपया पाँच सौ साठ रुपया। इसके बाद आठवां, आठवां नट बोल्ट, नट बोल्ट एक के जी सौ रुपया, सौ रुपया। नट बोल्ट के बाद guarding complete, nine number guarding complete, guarding complete एक छः, एक सेट छः सौ रुपया, छः सौ रुपया। गार्डिंग कंप्लीट के बाद दस number binding wire, binding wire none other than half K G, one K G hundred rupees, half K G fifty rupees. Then total, total इसकी टोटल की अगर बात करते हैं तो नौ हज़ार एक सौ तीस रुपया, नौ हज़ार एक सौ तीस रुपया साथियों हमारा लगता है। चलिए अब हम इसको एकदम ध्यान से बनाइए। इसके बाद स्ट्रेट लाइन पोल की हम लोग Estimating Casting करेंगे। चलिए स्ट्रेट लाइन पोल की Estimating Casting करते हैं। अ, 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 no, Estimating and casting of straight, straight line poles quantity material with specifications serial number. एक आरसीसी पोल, आरसीसी पोल कितना, बीस यूनिट नो रेट तेईस सौ गुणे बीस टोटल आ जाएगा छियालीस, फोर्टी सिक्स थाउजेंड, छियालीस हज़ार। दूसरा आरसीसी के बाद pole foundation, foundation of pole कितना, बीस यूनिट नहीं होता है, आठ सौ रुपये का एक, तो बीस कितने का, सोलह हज़ार रुपये का, सोलह हज़ार रुपये का। Stone pad, third number stone pad, stone pad कितने का आता है, बीस आएगा, सौ रुपये का एक, तो बीस दो हज़ार रुपये का। स्टोन पैड के बाद चार नंबर जो मटेरियल हमारी होगी, चार number material L clamp, L clamp, L clamp कितना, तो बीस मटेरियल है हमारी, कितना बीस पोल है, हर पोल में चार यानी अस्सी पीस लगेंगी, एक पीस का दाम तीन सौ पचास रुपया, तो अस्सी पीस का दाम कितना हो जाएगा, अस्सी पीस का दाम अट्ठाईस हज़ार यानी twenty eight thousand, twenty eight thousand. Fifth number, fifth number cycle insulator, cycle insulator, cycle insulator कितना लगेगा, जितना क्लैंप होगा उतना ही, यानी बीस पोल है, चार पे लगता है अस्सी, चार पे लग जाएगा कितना अस्सी, तो ये हो जाएगा अस्सी, और ये अस्सी रुपये का मिलता है तो छः हज़ार चार सौ रुपया टोटल। छः नंबर, छः number binding wire, binding wire, binding wire बीस पोल है, बीस पोल में दो के जी पर पोल, तो बीस दूनी के चालीस यानी फोर्टी, फोर्टी के जी, सौ रुपया पर के जी, फोर थाउजेंड का बारबेड, सॉरी फोर थाउजेंड का यह बारबेड वायर लिख लीजिए, बारबेड वायर। इसके बाद आएगा बाइंडिंग वायर की बात कर लेते हैं, बाइंडिंग, बाइंडिंग वायर यह लगता है बीस पोल है, हाफ के जी पर पोल, टेन के जी टोटल, वन के जी हंड्रेड रुपया, टेन के जी one thousand rupees. Eight number, eight number phase plate and danger plate, यहाँ पे लिख दे रहे हैं फेज प्लेट, और यहाँ पे nine number danger plate, danger plate. Phase plate कितना लगता है, बीस पोल के लिए बीस, डेंजर प्लेट भी बीस पीस में होते हैं, यूनिट नहीं होती है। एक ठो बीस है, एक ठो सौ रुपये का मिलता है, तो यह हो गया दो हज़ार, यह भी बीस है, सौ रुपये का एक मिलता है तो हो गया दो हज़ार। और देखिए दस नंबर, दस number guarding complete, guarding complete, guarding complete गार्डिंग कंप्लीट ट्वेंटी कितना लगेगा, थर्टी नाइन। यह थर्टी नाइन कैसे लगेगा अभी आपको बताते हैं। एक ठो थर्टी नाइन है, एक छः सौ रुपये का मिलता है, तो थर्टी नाइन कितने का मिलेगा, ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये का, ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये का। इसके बाद ग्यारह number nut bolt, nut bolt मिलता है कितना, नट बोल्ट लगेगा चालीस, सॉरी बीस पोल है, बीस के जी सौ रुपया पर के जी, तो बीस के जी का दाम दो हज़ार रुपया। टोटल इसकी Estimating Casting करने के बाद जो पैसा आएगा वो आएगा एक लाख इक्कीस हज़ार सौ रुपया, एक लाख इक्कीस हज़ार सौ रुपया। अभी हम आपको बताएंगे गार्डिंग कंप्लीट थर्टी नाइन कैसे लगेगा, तब तक इसको नोट डाउन करिए, तब तक इसको नोट डाउन करिए। चलिए अब हम बात कर लेते हैं गार्डिंग कंप्लीट थर्टी नाइन कैसे लगता है। तो देखिए इसको हम मिटाते हैं, इसके बाद हम आपको बताते हैं गार्डिंग कंप्लीट थर्टी नाइन कैसे लगा, लगता है। देखिए टोटल अगर हम ऐसे बात करें, ये एक पोल या दो पोल यह तीन पोल यह चार पोल, डैश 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 डैश, यह last pole. यह टोटल पोल कितने लगे हुए हैं, बीस स्ट्रेट लाइन में Existing pole को छोड़ करके। तो इस यह Existing pole है, हम सपोज कर ले रहे हैं Existing pole. तो इस पोल से अगर हम लोग बात करना स्टार्ट करें तो हर इसके साइड साइड पचास पचास मीटर पे गार्डिंग कंप्लीट लगा होगा। तो ये एक और यह दो गार्डिंग कंप्लीट, ठीक इस पोल को के आसपास दो गार्डिंग कंप्लीट, इस प्रकार बीस पोल लगे हुए हैं। तो टोटल पोल के आइट साइड दो गार्डिंग लग रहा है, तो यह फोर्टी गार्डिंग कंप्लीट हो जाएंगी, सॉरी फोर्टी गार्डिंग कंप्लीट हो जाएंगी। लेकिन last pole के साइड इधर गार्डिंग कंप्लीट लगेगा ही नहीं, क्योंकि यह पोल लास्ट है, तो इसमें से एक माइनस कर देते हैं तो थर्टी नाइन गार्डिंग कंप्लीट हमारा आ जाता है। इसी प्रकार यह गार्डिंग कंप्लीट का कैलकुलेशन थर्टी नाइन हम लोग किए थे। अब देखिए इसकी तो बात कर लिए स्ट्रेट लाइन पोल की। अब estimating and casting of extra material required for last pole, estimating and casting of extra material, extra material required, required for last pole, यह हमारी हेडिंग है। सीरियल नंबर डाल देते हैं, मटेरियल विथ स्पेसिफिकेशन ऐसे ही बनेगा।
अब देखिए एक एक ठो इसमें से सॉल्व करते हैं। तो पहले एक्स्ट्रा मटेरियल, पहले एक्स्ट्रा पोल फाउंडेशन, चार चीज़ें लगेंगे। Extra pole foundation, extra pole foundation एक यूनिट नहीं होता है, आठ सौ रुपया, तो आठ सौ रुपया, ठीक है। इसके बाद stay clamp, stay clamp, stay complete, इसके बाद स्टे फाउंडेशन। इसमें गार्डिंग हम लोग इसलिए यूज नहीं करते हैं कि हम लोग पिछले वाले में ही गार्डिंग लगा दिए हैं, दो दो दो, पिछले वाले में ही सारे गार्डिंग का Estimating कास्टिंग कर दिए हैं। तीन सौ पचास गुणे दो सात सौ, उन्नीस सौ पचास गुणे दो उनतालीस सौ और पाँच सौ गुणे दो एक हज़ार रुपया। इतना ही हमारा last pole की Estimating कास्टिंग में आएगा। टोटल इसकी अगर बात करें टोटल कितना रुपया लग जाएगा, छः हज़ार चार सौ रुपया, छः हज़ार चार सौ रुपया। आप इसको नोट डाउन करिए, इसको नोट डाउन करिए। इसके बाद हम कंडक्टर की Estimating कास्टिंग करते हैं और कंडक्टर की Estimating कास्टिंग के बाद, कंडक्टर की Estimating कास्टिंग के बाद हम लोग बंद कर, ये टोटल ग्रैंड टोटल निकालना स्टार्ट करेंगे। चलिए देखिए इसका निकालते हैं estimating and casting of conductor, estimating and casting of conductor की बात कर लेते हैं। कंडक्टर तो देखिए पहले हम आपको यहाँ से एक टीडीपी का कंसेप्ट बना दें, उस छोटे से कंसेप्ट में हम यहाँ पे आपको बता करके और मिस्टेक कराएंगे। कैसे मिस्टेक कराएंगे, तो हम जब टीडीपी जेई लेवल की स्टडी करेंगे तो उसमें कंडक्टर की कास्टिंग आती है कि हम लोग किस प्रकार के सिस्टम पे विचार करें। तो तीन फेज फोर वायर सिस्टम अगर हम जानते हैं तो तीन फेज फोर वायर सिस्टम में तीनों फेज की जो मोटाई होती है वह सेम होती है, तीनों फेज की जो मोटाई होगी वह सेम होगी, लेकिन जो न्यूट्रल जाएगा इसकी मोटाई इन दोनों फेज की आधी होती है। लेकिन इस क्वेश्चन में हम इसकी भी मोटाई फेज की मोटाई के बराबर मान करके कैलकुलेट करेंगे, फेज की मोटाई के बराबर मान करके कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए इसमें जो ए सी एस आर कंडक्टर लगा होगा वह डॉग लगा होगा, डॉग। अब देखिए डॉग, पेंथर, मूज, जेब्रा, ये क्या होता है, यह ए सी एस आर का टाइप होता है, मोटाई के पे डिपेंड करता है। तो इसकी एक कटिंग देख लीजिए पहले आप शॉर्ट में। चलिए तो हम यहाँ से यह करेंगे कि जो हमारी एल टी लाइन है उसमें ए सी एस आर का डॉग कंडक्टर यूज में लेंगे। चलिए लेंथ ऑफ कंडक्टर देखिए, लेंथ, लेंथ कितना हो जाएगा, चार वायर दौड़ानी है, एक हज़ार किलोमीटर, एक हज़ार मीटर है तो चार हज़ार मीटर हमारी टोटल कंडक्टर दौड़ानी पड़ेगी। और एक्स्ट्रा यदि हम लेते हैं हर बार कितना, एक परसेंट, यदि एक परसेंट एक्स्ट्रा लेते हैं हमारे प्रिय साथियों तो यह चालीस मीटर, तो टोटल लेंथ हो जाएगा चार हज़ार चालीस मीटर, चार हज़ार चालीस मीटर। अब इसकी टोटल कास्ट कितनी हो जाएगी, तो चार हज़ार चालीस मीटर, और इसमें पतला कंडक्टर यूज करते हैं तो पर मीटर का दाम पैंसठ रुपया लग लेंगे इसमें, तो यह टोटल कंडक्टर की दाम आ जाएगी दो लाख बासठ हज़ार छः सौ, two lakh sixty two thousand six hundred, इतनी कंडक्टर आ जाएगी। इसके बाद हम लोग टोटल मटेरियल कास्ट निकालेंगे। इसके बाद यह रहा हमारा पहला, इसके बाद टोटल मटेरियल कास्ट निकालेंगे। तो टोटल मटेरियल कास्ट में जो हम लोग एक्स्ट्रा पोल की एस्टिमेटिंग कास्टिंग किए थे वो इक्यानवे सौ तीस रुपया प्लस स्ट्रेट लाइन की जो एस्टिमेटिंग कास्टिंग किए थे एक लाख इक्कीस हज़ार सौ रुपया प्लस last pole के एक्स्ट्रा मटेरियल की जो एस्टिमेटिंग कास्टिंग किए थे छः हज़ार छः हज़ार चार सौ रुपया प्लस कंडक्टर की एस्टिमेटिंग कास्टिंग दो लाख बासठ हज़ार छः सौ रुपया। इतना ही तो मटेरियल टोटल रग-, लग रहा है। तो टोटल मटेरियल का कास्ट तीन लाख यानी three lakh ninety nine thousand two hundred thirty, दो सौ तीस रुपया लग जाएगा। और इसी में से हम क्या निकालेंगे, लेबर चार्ज इसी का दस परसेंट होता है, लेबर चार्ज इसी का दस परसेंट ये हो जाएगा thirty nine thousand nine hundred twenty three rupees. अब सुपरविजन चार्ज निकालेंगे, सुपरविजन चार्ज, तो supervision charge total material cost कितना होता है, three nine nine two three zero plus labour charge three nine nine two three का पंद्रह परसेंट हम लोग निकालेंगे, पंद्रह परसेंट। तो यह टोटल यदि हम लोग कास्ट जोड़ते हैं तो ये इसका पंद्रह परसेंट हो जाएगा eighty five thousand, eighty five thousand eight hundred seventy two rupees, seventy two rupees ninety five पैसा टोटल सुपरविजन चार्ज इतना आ जाएगा। इसके बाद हम लोग लास्ट स्टेप जो होता है वह निकालते हैं ग्रैंड टोटल। तो ग्रैंड टोटल में हम लोग करते क्या हैं, ग्रैंड टोटल में टोटल मटेरियल का three nine nine two three zero plus labour charge three nine nine two three plus supervision cost या supervision charge eight five eight seven two point nine five, इसको जोड़ देंगे तो टोटल हमारी ग्रैंड टोटल निकल जाएगी पाँच लाख, ये आता है five lakh five thousand twenty three rupees ninety five पैसा, ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी थ्री नहीं ट्वेंटी फाइव रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसा। तो इस प्रकार यह हमारी टोटल क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगी। इस क्वेश्चन का यही सॉल्यूशन होगा। हम एक क्वेश्चन देंगे जो एल टी और एच टी लाइन को मिला करके यूज किया गया है, ठीक है।
एच टी और एल टी लाइन की अब एक कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन करेंगे, देन यह हमारी क्या हो जाएगी वीडियो इस या एल टी लाइन भी खत्म हो जाएगी। इससे पहले हम आपको जाते जाते एक क्वेश्चन दे के जाएंगे, इसको नोट डाउन करिए, ठीक है, ठीक है, इसको नोट डाउन करिए। क्वेश्चन जो है हमारा वह अब जो क्वेश्चन है वह कुछ अलग प्रकार का है। वह अलग प्रकार का कैसे है, क्योंकि इसमें एल टी और एच टी लाइन मिक्स करके क्वेश्चन दिया गया है, लेकिन यह क्वेश्चन बेहद आसान है, आप एक बार खुद से ट्राई जरूर करिएगा। क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, तो चलिए हम क्वेश्चन को लिख देते हैं। एक, एक गांव, एक गांव में एक किलोमीटर लंबी, एक गांव में एक किलोमीटर लंबी लाइन का, लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन, एक इलेक्ट्रिफिकेशन करना है, इलेक्ट्रिफिकेशन करना है। यह लाइन, यह लाइन एक eleven K B oblique zero point four four zero volt के तिरसठ के वी ए, तिरसठ के वी ए के द्वारा, के द्वारा दिया जा रहा है। इस गांव में, इस गांव में 500 मीटर की, 500 मीटर की दूरी पर एक एच टी लाइन, एच टी लाइन गुजर, एच टी लाइन गुजर रही है। लाइन में, लाइन में लगने वाले टोटल मटेरियल का, लाइन में लगने वाले टोटल मटेरियल का Estimating, Estimating and Casting करिए। इसको एक बार आप लोग सॉल्व करेंगे खुद से, इसको एक बार क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। हम इसकी अगली वीडियो जरूर लाएंगे। यह यूनिक थोड़ा क्वेश्चन है लेकिन है बहुत ही आसान। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए जोश, नए जुनून और नए उत्साह के साथ। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।